तो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? अगर आप भी तला भुना खा खा कर बोर हो गए हैं तो ये एक बार ये हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाकर खाइएगा, बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। बनाने में बिल्कुल आसान, खाने में बहुत ही ज़बरदस्त। इसके लिए हम लेंगे आधा कप बेसन। तो बेसन यहाँ पे बारीक या मोटा कोई भी यूज़ कर सकते हैं। बेसन को डाल देंगे एक बड़े बाउल में और आधा कप सूजी लेंगे। सूजी भी आप मोटी या पतली कोई भी यूज़ कर सकते हैं। सूजी और बेसन को डाल दिया है बाउल में। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। यहाँ पे हमें दही बिल्कुल भी नहीं यूज़ करेंगे, बिना दही के ही हम इसे अच्छे से बनाकर तैयार करेंगे। अब हमें अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई भी गांठें या गुठलियाँ ना रहें। तो हमने बेसन और सूजी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आपके पास जितनी भी सब्जियाँ फ्रिज में पड़ी हों, आप सारी सब्जियों को कट कर लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे एक शिमला मिर्च ली है, जिसे हमने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। एक छोटे साइज़ का प्याज लिया है, उसे भी कट कर लिया है। एक टमाटर लिया है, उसे भी डाल देंगे। दो से तीन हरे मिर्च कट करके डाल देंगे। सर्दियों के मौसम में वैसे भी खूब घर में सब्जियां आती हैं, तो जितनी हो सके उतनी आप सब्जियां डालिएगा, बहुत ही हेल्दी टेस्टी नाश्ता बनेगा। हरा धनिया डाल देंगे, आधा चम्मच ज़ीरा डाल देंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और इसके साथ ही इसमें दो चुटकी बेकिंग पाउडर डालेंगे ताकि ये फटाफट से फूल जाए और बहुत ही फ्लफ़ी सा ये नाश्ता बनकर तैयार हो। आप इसमें दो चुटकी इनो भी डाल सकते हैं। सोडे का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल करेंगे और अच्छे से मिला देंगे सभी चीज़ों को। तो ये हमारा एक टेस्टी सा बैटर बनकर तैयार है। इसे आप बहुत सारी एक ही बैटर से रेसिपी बना सकते हैं और मैं आज कुछ यूनिक सा बनाऊंगी जिसे बच्चे भी टिफ़िन में बहुत ही मज़े से खा कर आएंगे और आप ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं, इवनिंग के टाइम बना सकते हैं, वेट लॉस में भी इसे खा सकते हैं। तो बैटर हमारा बनकर तैयार है। एक हमने तड़का पैन लिया, इसमें आधा चम्मच तेल डालेंगे, थोड़े से सफ़ेद तिल डाल दिए हैं, एक से डेढ़ चम्मच ये बेसन वाला बैटर डाल देंगे और पूरे पैन में अच्छे से फैला देंगे। ऊपर से थोड़े से तिल हरा धनिया डाल देंगे ताकि इनका लुक बड़ा ही दिखने में अच्छा लगे। ऊपर से थोड़ा सा तेल और डाल देंगे ताकि ये अच्छे से सिक जाए। अब इन्हें हम लो फ्लेम पे सेकेंगे दो मिनट के लिए और फिर इसे चम्मच की सहायता से अच्छे से पलट देंगे और दूसरी तरफ भी इसे अच्छे से सिकने देंगे। लो फ्लेम पे सेकिएगा तो ये एकदम बढ़िया से सिक कर तैयार होंगे। इस नाश्ते को आप घी में बनाकर तैयार कर सकते हैं।
और इसे अच्छे से अलट पलट करते हुए दोनों तरफ से सेक लेना है जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। और इन्हें लो फ्लेम पे सेकिएगा तो अंदर तक एकदम बढ़िया से सेकेगा। ये हमारा सूजी और बेसन का बहुत ही हेल्दी टेस्टी सब्जियों से भरपूर बढ़िया सा नाश्ता बनकर तैयार है, जिसे आप सुबह में खा लेंगे, पूरे दिन के लिए फ्री हो जाएंगे। इतना ज़्यादा ये हल्का फुल्का और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। इसे आप चटनी के साथ, केचप के साथ, सॉस के साथ खाइएगा या फिर आप चाय के साथ खाइएगा, बहुत ही बढ़िया लगता है। बच्चों के टिफ़िन में, ब्रेकफास्ट में, इवनिंग के टाइम कभी भी आप बना सकते हैं छोटी मोटी भूख के लिए, या फिर आप वेट लॉस की जर्नी में हैं तो भी आप इसे खा सकते हैं। और एक पीस मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ अंदर तक कितने अच्छे से पका हुआ है। तो दोस्तों ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए।